हेलो नमस्कार आप सभी का फिर से सुवागत है बी टेक पर मैं हूँ बी और आज हम देखने जा रहे है रेडमी 3S प्रायम का रिव्यू ये फोन अल्ट्रा बजट सेग्मेंट में आता है और मुझे इस फोन को यूज़ करते वे फोर मन्स हो गए है और मैं उसके अकोर्डिंग इसका रिव्यू करूँगा और बताऊँगा कि क्या ये फोन लोंग टर्म यूज़ में भी अच्छा है या नहीं तो सबसे पहले इसके डिजाइन की बात करते हैं हमें Redmi 3S में metal body मिलती है और ultra budget segment में metal body मिलना इससे awesome बात और क्या हो सकती है डिजाइन compact है क्योंकि इसमें 5 inch screen है इसमें सामने की तरफ है 5 megapixel front camera, earpiece, sensors, 5 inch IPS LCD, HD display और 3 capacitive touch buttons पीछे की तरफ है 13 megapixel camera with F2.0 aperture, LED flash, fingerprint sensor, MI logo और speakers उपर की तरफ है 3.5 mm audio jack, IR blaster और secondary noise cancellation microphone राइट साइड पर है volume buttons और power button और नीचे की तरफ है charging port और main microphone और left साइड पर है sim tray जिसमें या थो हम दो sims डाल सकते हैं या फिर एक sim और एक microSD का means ये hybrid slot है design इसका मुझे काफी पैसंद आया, compact form factor है और use करने में कोई problem नहीं आती single hand से भी हम इस device को use कर सकते है और overall design बहुत बढ़िया है अब चलते है performance की तरफ, तो Redmi 3S के अंदर Snapdragon 430 है जो की एक octa-core processor है Cortex A53 का और इसमें Adreno 505 GPU है day-to-day performance अच्छी है, actually budget phone को देखते हुए बहुत अच्छी performance है और इसमें 3Geeks RAM होने की वज़े से day-to-day task में कोई problem नहीं आती apps memory में रहती है और multitasking में भी कोई problem नहीं आई और जैसे की आप सभी जानते है इसमें MIUI 8 है तो user experience हमें same MIUI वाला मिलता है जैसे की सभी MI के phones में मिलता है और ये phone fluid है और snappy भी actually ultra budget में होने के बाद भी ये phone expectations से उपर perform करता है हाँ मैं मानता हूँ कि ये heavy task जैसे की heavy gaming और heavy multitasking नहीं कर पाता पर इसके price को consider करते हुए ये काफी fast है और बहुत बढ़िया top notch performance देता है अगर इसके price range ये जिस price range में आता है उसको consider किया जाए तो अब चलते हैं इसके display की तरफ इसके अंदर 5 इंच की HD resolution की IPS panel है और screen अच्छी है viewing angles भी अच्छे है, brightness, saturation, contrast सब अच्छे है actually display bright है और direct sunlight में भी कोई problem नहीं आती इतनी visible होती है कि आप easily इसे use कर सकते हो तो display में भी ये phone अच्छा है अब बात करते हैं camera के बारे में इसका camera average है और Redmi 2 Prime से हलका सा improved है बस हाँ, front camera में Redmi 2 से काफी improvement है but still not a good camera तो ये camera smartphone तो नहीं है पर हाँ, इस budget में okay camera है और इस budget में phone चाहिए तो ये अच्छा रहेगा आप जैसे की जानते है, ultra budget और budget segment के phones में camera ही struggle करता हुआ दिखता है camera low light में photos अच्छी click नहीं कर पाता ये outdoor में अच्छे shorts क्लिक करता है पर low light में इससे आप shorts क्लिक करना तो भूली जाओ हाँ, indoor lighting में आप थोड़ी ठीक photos क्लिक कर सकते हो इसकी images में sharpness की कमी होती है और सारी fix smooth आती है at last camera इसका average है या फिर हम below average कहेंगे तो उसमें भी कोई problem नहीं होगी अब बात करते हैं इसकी सबसे अच्छे feature की जो है इसकी battery इस छोटे से phone में 4100 mAh की mammoth battery है और जैसे कि मैंने वीडियो के पहले पार्ट में बताया इसमें केवल 5 inch HD display है तो मतला बैटरी ना खतमने वाली इसकी एक बार charge करो और भूल जाओ 2-3 दिन के लिए और smartphone इतनी battery दे दे तो वो more than enough होता है क्योंकि आजकल के smartphones केवल single day जीतना charge देते है और कभी-कभी वो भी नहीं देते तो उसके according इस phone में battery backup बहुत amazing है और जिन बंदों को battery backup की problem रहती है वो इसको ले सकते है इसका battery backup काफी अच्छा है और अब कुछ और feature जो हमें मिलते है जैसे कि fingerprint sensor और IR blaster fingerprint sensor fast है और accurate भी 95% time work करता है और इसमें जो fingerprint sensor है मेरे recording same Redmi Note 3 जैसा work करता है अगर आपने Redmi Note 3 का fingerprint sensor यूज किया है तो यह बिल्कुल वैसा ही same perform करता है और IR blaster भी अपना काम बिल्कुल ठीक करता है IR blaster को budget phone में डालके Xiaomi ने change लाया है smartphone market में क्योंकि हमें generally flagships में पहले IR blaster देखने को मिलता था पर अब जैसे कि Redmi Note 3 और Redmi 3S दोनों में IR blaster आ चुका है और यह mid-rangers में आ चुका है और अल्टरा बजर सेगमेंट में एंटर कर रहा है तो हमने इस वीडियो में Redmi 3S Prime के हर expect में बात की और 4 months यूज करने के बाद भी आज भी इसे मैं recommend कर सकता हूँ यह बहुत बढ़िया perform करता है बस एक camera ही इसके एक problem है उसके अलावा price to performance ratio बहुत बढ़िया है इसका और अगर आप यह device लेने चाहते है या इस device को लोगने की सोच रहे है तो बिना confusion के ले सकते है मैं इसे बिल्कुल recommend कर सकता हूँ इस price range में यह best device है और आप description में दिये हुए link को यूज कर सकते है और वहाँ से अपने लिए Redmi 3S Prime purchase कर सकते है तो आज की वीडियो के लिए इतना ही मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को like जरूर करे और अपने suggestion या अपने questions को comment section में पोस्ट करना ना बुले और हाँ अगर आभी तक आपने हमायर channel को subscribe नहीं किया है तो जल्द कीजिए मैं आपसे मिलूँगा अगली वीडियो में तब तक के लिए bye bye have a nice day